तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आशीष। आज के इस बेहतरीन सी वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं Maruti Brezza का vxi और zxi। और ये जो गाड़ी है Maruti Brezza का vxi काफी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट माना जाता है और zxi भी देखा जाए ना तो काफी बेहतरीन से फीचर्स इसमें भी आपको देखने को मिल जाते हैं। कहीं ना कहीं अगर जो आपको प्लान बन गया है सब कम्पैक्ट एसयूवी में Brezza ही लेने का, तो ये दोनों वेरिएंट आपको जरूर कंफ्यूज करेगा। तो आइए हम बात करते हैं, जब आप vxi से zxi में जाते हैं क्या कुछ प्राइस डिफरेंस देखने को मिल जाते हैं और क्या कुछ किस वेरिएंट में आपको अच्छा फीचर्स ऑफर किया गया है। सबसे पहले अगर जो आप vxi से zxi की तरफ जाते हैं तो आपको एक लाख चालीस हजार रुपया एक्स्ट्रा पे करना होता है। पर जब आप vxi से zxi में एक लाख चालीस हजार रुपया पे करके जाएंगे तो क्या कुछ एक्स्ट्रा मिल जाता है इस zxi में, सारी चीजों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले कीमत की बात कर लेता हूं तो ये आपको नौ लाख चौसठ हजार रुपए की आपको एक्स शोरूम पड़ जाती है। zxi ग्यारह लाख चार हजार रुपए की एक्स शोरूम पड़ जाती है। सबसे पहले की की बात करेंगे तो भाई vxi model में आपको फिजिकल की मिलेगी, आप यहीं से गाड़ी को लॉक लॉक कर सकते हैं। zxi की बात करेंगे तो इसमें आपको रिमोट की मिल जाती है, जिसमें आपको स्मार्ट कीलेस एंट्री मिल जाती है, की से रिलेटेड रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। आप यहीं से गाड़ी को लॉक लॉक कर सकते हैं। देखा जाए तो की में ही आपको डिफरेंस देखने को मिल जाती है। इसमें आपको फिजिकल की मिलेगी vxi में, और zxi की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो स्मार्ट की ऑफर की गई है। दोनों गाड़ियों को अगर तो आप फ्रंट से देखेंगे तो एग्जैक्ट सेम दिखती है, पर फीचर में आपको छोटा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। जब आप vxi की तरफ जाते हैं तो इसमें आपको हैलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाता है सिंगल बैरल के साथ, टर्न इंडिकेटर के साथ साथ पार्किंग लाइट यहाँ पे ऑफर की गई है। अगर तो आप zxi की बात कर लेते हैं तो आपको डुअल बैरल के साथ एलईडी हेडलैम्प्स मिलते हैं, लो बीम और हाई बीम एडजस्ट कर सकते हैं। और देखेंगे तो इसमें आपको डीआरएस भी ऑफर की गई है। vxi में आपको डीआरएस नहीं मिलेगा, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट यहाँ पे दी गई है। तो vxi कुछ ऐसी नजर आती है। जब आप zxi को देखते हैं तो डीआरएस के साथ साथ ये जो इंडिकेटर जलते हैं ना भाई, गाड़ी काफी बेहतरीन लगती है फ्रंट से। और आपको zxi में सिल्वर स्क्रीन प्लेट मिल जाती है, vxi में वो चीज नहीं ऑफर की गई है। और उसके बाद देखेंगे ना तो आपको कुछ भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। दोनों वेरिएंट में आपको फॉग लैंप नहीं मिलेगा, क्रोम ग्रिल आपको मिल जाती है, बीच में सुजुकी का लोगो, मैट के साथ आपको इसका लोअर ग्रिल मिल जाता है। टोन हुक, सारी चीजें ऑफर की गई हैं इन दोनों गाड़ियों के फ्रंट प्रोफाइल में। आइए साइड प्रोफाइल के बारे में बता देते हैं। ये रहा इस zxi का साइड प्रोफाइल, ऐसे कुछ लुक निकल के आती है vxi की। आइए डिफरेंसेस के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ zxi में आप देखेंगे तो आपको ब्लैक कलर के साथ एलॉय व्हील मिल जाएगा। दोनों गाड़ियों में आपको सोलह इंच के ही टायर आते हैं, आगे डिस्क मिल जाएगा, रियर में ड्रम मिल जाता है। ये है कि टायर साइज आपको सेम मिलेगा, पर इस zxi model में आपको एलॉय व्हील मिल जाता है। ओआरवीएम पे नजर डालेंगे तो दोनों के एडजस्टमेंट आपको सेम मिल जाता है। इलेक्ट्रॉनिक एडजस्ट के साथ साथ फोल्ड इसे भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्ट के साथ साथ इसे भी फोल्ड कर सकते हैं। साइड मोल्डिंग का काफी अच्छे तरीके से ध्यान रखा गया है। आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, पर जब आप zxi model में जाते हैं तो यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। आप यहीं से गाड़ी को लॉक लॉक कर सकते हैं। कहीं ना कहीं ये फायदा आपको साइड में देखने को मिल जाता है और ये फीचर काफी प्रीमियम लगता है। ऊपर देखेंगे तो zxi model में आपको रूफ रेल मिल जाती है और साथ ही साथ आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ भी ऑफर किया गया है इस zxi model में। यहीं का जो आप vxi की बात करेंगे तो ना ही आपको रूफ रेल मिलेगा और ना ही आपको सनरूफ मिलता है। साथ में संटीना ऑफर किए गए हैं, zxi में भी वो चीज ऑफर किया गया है। रियर में आते हैं तो ऐसे कुछ लुक निकल के आते हैं इसके रियर प्रोफाइल की। देखते हैं रियर में क्या आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है।
चार रिवर्स पार्किंग सेंसर इसमें भी, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर उसमें भी आपको मिल जाएगा। ये एक सिल्वर स्किड प्लेट आपको जेड एक्स आई model में ऑफर की गई है। कहीं ना कहीं जो रियर प्रोफाइल है काफी इंप्रूव हो जाता है। Brezza लिखा गया थ्री डी में, बीच में सुजुकी का logo, wiper, defogger, high mounted stop lamp, spoiler, सारी चीजें ऑफर की गई हैं जेड एक्स आई model में। यहाँ देखेंगे तो कैमरा भी ऑफर किया गया है, एल ई डी टेल लैम्प मिल जाते हैं, ब्रेक वाली unit, turn indicator, reverse lamp यहाँ पे ऑफर की गई है। अगर जो आप we x आई की बात करेंगे, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर इसमें भी मिलेगा। ये है कि जो इसका रियर बम्पर है इसमें आपको मैट फिनिश मिलेगा और वाइपर्स नहीं मिलेगा, आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं मिलता है और सारी चीजें ऑफर की गई हैं। तो आइए अब हम आपको ले चलते हैं इन दोनों गाड़ियों का इंटीरियर प्रोफाइल चेक करवा देते हैं। तो सबसे पहले हम we x आई की तरफ चलेंगे, फिर आपको चेक करवाएंगे इसके जेड एक्स आई model में जो एक लाख चालीस हजार रुपया एक्स्ट्रा पे करते हैं। फुल तरीके से आपको ब्लैक कलर मिलेगा, चारों पावर विंडो के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक एडजस्ट के साथ साथ आप फोल्ड भी कर सकते हैं। बोतल होल्डर, पेपर होल्डर, सारी चीजें ऑफर की गई हैं। We x I model में आप एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, आप अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको हेडलैम्प के कंट्रोल के साथ साथ ट्रैक्शन कंट्रोल भी ऑफर की गई है। और बताते हैं we x आई में क्या कुछ फीचर्स ऑफर किया गया है। पूरा फुल तरीके से ब्लैक कलर का यूज देखने को मिलेगा। स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करेंगे तो टिल्ट हो गया, टेलीस्कोपिक का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम के सारे कंट्रोल दिए गए हैं स्टीयरिंग पे, आप यहीं से वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं, फोन उठाने के, काटने के, वॉइस कमांड के सारे फीचर्स आपको we x I model में भी मिल जाएगा। यहाँ देखेंगे तो हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको वाइपर्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और ये रहा इसका बेहतरीन सा informative M I D, speedometer, tachometer, छोटी सी डिस्प्ले दी गई है। आपकी गाड़ी इसकी fuel economy, trip A B, mileage वगैरह आप सारी चीजों को चेक कर सकते हैं। बीच में आपको सुजुकी का लोगो मिल जाएगा, इसमें आपको दो एयरबैग्स मिल जाते हैं। ऊपर देखेंगे तो टिकट होल्डर हो गया, वेट मिरर हो गए, day night I R B M, mic offer की गई है। ये है कि कोई लाइट वगैरह यहाँ पे नहीं ऑफर की गई है। सेंटर में देखते हैं तो एट इंच का फुल एच डी डिस्प्ले, जिसमें आपको Android auto play, Bluetooth connectivity, U S B connectivity सारी चीजें ऑफर की गई हैं। सिल्वर फिनिश का यूज किया गया है। हजार लाइट ऑन करने के साथ साथ टू पॉइंट एसी बैंड्स मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो ट्वेल्व वोल्ट की चार्जिंग सॉकेट के साथ साथ U S B port offer किया गया है। और यहाँ पे स्टोरेज दिए गए, फोन वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हैं। Five speed manual transmission gear box, इसमें आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाएगा, नॉर्मल से हंड्रेड क्रोम इंसर्ट के साथ। और यहाँ देखेंगे तो टू का फोल्डर भी ऑफर किया गया है। इस वेरिएंट में आपको आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलेगा। यह है कि पीछे आपको रूम लाइट ऑफर की गई है। तो ऐसा कुछ सिस्टम है ओवरऑल। ये रहा इस we x आई का ओवरऑल इंटीरियर प्रोफाइल। आने वाले सेफ्टी फीचर की बात करेंगे तो A B S, E B D, दो एयरबैग के साथ साथ आपको speed alert warning, low fuel warning, seat belt warning, E S P जैसे तमाम फीचर इस we x I model में ऑफर किए गए हैं। तो आइए अब हम आपको चेक करवा देते हैं इसका रियर सीट कंफर्ट कैसा है, लेग रूम और हेड रूम और क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए गए हैं। पूरा फुल तरीके से ब्लैक कलर का मिलेगा जैसे फ्रंट में आपको मिलेगा। सॉफ्ट टच के यूज किए गए हैं, मिरर अप डाउन यहीं से कर सकते हैं, बॉर्डर होल्डर, स्पीकर भी आपको ऑफर की गई है। फैब्रिक की सीट आती है, एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिल जाता है इसके रियर में भी। कंफर्ट वगैरह कैसा है आइए बता देते हैं। नो डाउट गाड़ी में काफी अच्छा कंफर्ट है।
थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। यहाँ पे आपको two point A C vents offer की गई हैं और ऐसे कुछ लुक निकल के आते हैं इसके रियर से फ्रंट प्रोफाइल की। यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे आपको रूम लाइट ऑफर की गई है जो कि हैलोजन है और फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स ऑफर किए गए हैं। तो ऐसा कुछ सिस्टम है। आइए अब हम आपको ले चलते हैं इसके ज़ेड एक्स आई मॉडल में, जो एक लाख चालीस हजार रुपए जब एक्स्ट्रा देते हैं तो क्या कुछ फीचर्स ज़ेड एक्स आई के इंटीरियर में मिल जाता है। ऐसे कुछ आपको इसमें की मिल जाती है। ये जो की है आप ऐसे जेब में रख लीजिए, उसके बाद आप यहीं से गाड़ी को लॉक लॉक कर सकते हैं। देखा जाए आज के टाइम पे दो हज़ार तेईस जैसे साल में ये सारे फीचर्स भाई इनका यूज जब आप करते हैं ना तो काफी अच्छा महसूस करते हैं। तो गाड़ी को करते हैं अनलॉक। जब आप ज़ेड एक्स आई में आते हैं तो इसका इंटीरियर जो है वो आपको चेंज देखने को मिल जाता है। ब्राउन और ब्लैक कलर के साथ साथ सिल्वर स्विच का भी यूज किया गया है। चारों पावर विंडो के साथ साथ आप यहीं से चारों मिरर को लॉक कर सकते हैं। Power door lock, O R V M के कंट्रोल्स, फोर स्पीकर के साथ साथ आपको टू ट्विटर्स मिल जाएगा, बोतल होल्डर, स्पीकर, सारी चीजें ऑफर की गई हैं। ट्विटर की प्लेसमेंट यहाँ पे दी गई है। ब्राउन और ब्लैक कलर की आपको फैब्रिक की सीट मिल जाती है। हाइट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। ट्रैक्शन कंट्रोल के साथ साथ हेडलैम्प के कंट्रोल्स यहाँ पे ऑफर किए गए हैं। Push engine start stop button मिल जाता है। ये we x आई में आपको ये चीज नहीं मिलेगी। और क्या कुछ मिल जाता है आइए हम बता देते हैं। जब आप ज़ेड एक्स आई मॉडल में आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं we x आई से आपको बेहतरीन सा इंटीरियर देखने को मिल जाता है। सबसे पहले ये आपको काफी इंफॉर्मेटिव एम I D मिल जाती है। इसमें आपको टॉर्क वगैरह सारी चीजों को सारी चीजों को आप आंखों से देख सकते हैं कि हमारी गाड़ी टॉर्क ज्यादा दे रही है या पावर दे रही है। तो कहीं ना कहीं आपको काफी इंफॉर्मेटिव एम I D offer की गई है। और सारी चीजें सेम ही है। स्पीडोमीटर के साथ आपको टेकोमीटर मिल जाता है। सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस एम I D में देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि seat belt reminder, low fuel warning, speed alert warning, जो भी इन सारे सिस्टम होते हैं यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है। स्टीयरिंग पे जब आप नजर डालते हैं तो इसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के सारे कंट्रोल दिए गए हैं। वॉल्यूम अप डाउन करने के साथ साथ फोन उठाने के, काटेंगे, वॉइस कमांड के सारे फीचर्स आपको स्टीयरिंग पे ही मिल जाता है। पर इस ज़ेड एक्स आई मॉडल में आपको क्रूज कंट्रोल भी ऑफर किया गया है। जब आप कहीं लॉन्ग टूर पे जा रहे हैं, क्रूज को जब आप सेट करेंगे ना तो गाड़ी काफी बेहतरीन माइलेज देती है। तो कहीं ना कहीं ये पॉइंट आपको स्टीयरिंग पे एक्स्ट्रा मिल जाता है। हेडलैम्प के कंट्रोल यहाँ पे दिए गए हैं, आपको वाइपर के कंट्रोल यहाँ पे ऑफर किया गया है। डैशबोर्ड वगैरह काफी स्पेसियस है दोनों गाड़ियों में, कोई शक नहीं है। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर ऑफर किए गए हैं, वैनिटी मिरर ऑफर की गई है विथ हैलोजन लाइट के साथ, ऐसा कुछ सिस्टम है। Day night I R V M offer किए गए हैं। और भाई जब आप यहाँ पे नजर डालते हैं ना तो आप अब मजबूर हो जाएंगे कि हमें ज़ेड एक्स आई ही लेना है, क्योंकि ये जो चीज़ है भाई ना आज के टाइम पे काफ़ी ट्रेंडिंग चलता है और ज़्यादातर लोग भाई इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा चीज़ ऑफर की गई है, सनग्लास होल्डर के साथ साथ हैलोजन लाइट ऑफर की गई है और वन टच में आप इस सनरूफ को ओपन कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है भाई बस नाम के लिए ही सनरूफ है, स्पेस भी आपको काफी अच्छा खासा मिल जाता है। ऐसे करेंगे तो ये बंद भी हो जाता है। कहीं ना कहीं देखा जाए जब आप एक लाख चालीस हजार रुपया इस गाड़ी में पे कर देते हैं तो यही सारी चीजें आपको ये जो वेरिएंट है इसे लेने के लिए मजबूर कर देंगी। तो ये सारी चीजें काफी अच्छी ऑफर की गई हैं। और जब आप इसके सेंटर में भी नजर डाल लेते हैं तो इसका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये भी आपको चेंज देखने को मिलेगा। इसमें आपको Android Auto Play, Apple CarPlay मिल जाता है और साथ ही साथ इसमें आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी ऑफर किया गया है और काफी इंफॉर्मेटिव, जैसे कि एवरेज वगैरह आप इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम से चेक कर सकते हैं।
और भी सेटिंग वगैरह में जाना है तो आप सेटिंग वगैरह में जाके स्पीकर वगैरह सेट करना हो और भी जो इन्फॉर्मेशन लेने हो तो आप यहाँ से सारे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। पूरा ग्लॉसी फिनिश का यूज किया गया है। जो इसका we x I model है उस हिसाब से देखेंगे तो जो इसका इंटीरियर है काफी बेहतरीन लगता है। हजार लाइट ऑन करने के साथ साथ टू पॉइंट आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दोनों गाड़ियों में आपको मिल जाएगा। ट्वेल्व वाट की चार्जिंग सॉकेट के साथ साथ यू एस बी पोर्ट ऑफर किए गए हैं, स्टोरेज वगैरह सारी चीजें ऑफर की गई हैं। Five speed manual transmission gear box, automatic का दोनों वेरिएंट में आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आर्मरेस्ट वगैरह दोनों वेरिएंट में आपको नहीं ऑफर किया गया है। Push engine start stop button मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, बेहतरीन से आपको एम I D देखने को मिल जाती है और काफी इंफॉर्मेटिव आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। उस गाड़ी का थीम अलग है, इस गाड़ी के जो इंफोटेनमेंट सिस्टम इसका थीम अलग है। उसके बाद इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाते हैं, एलॉय व्हील मिल जाता है आपको, और कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो इसको इसका इंटीरियर प्रोफाइल है we x आई से काफी बेहतरीन लगता है। और ऐसी कुछ ओवरऑल नजर आती है यहाँ से। सेफ्टी फीचर्स की बात करेंगे भाई तो सबसे पहले दो एयरबैग के साथ साथ आपको speed alert warning, low fuel warning, seat belt warning, काफी कुछ अच्छे तरीके से सेफ्टी फीचर का ध्यान रखा गया है। और ये रहा भाई इसका इलेक्ट्रिक सनरूफ।
इन दोनों गाड़ियों में आने वाले इंजन की बात करेंगे तो वन पॉइंट फाइव लीटर का फोर सिलेंडर इंजन जो एक सौ एक बी एच पी के साथ एक सौ छत्तीस एन एम का टॉर्क निकालता है, अठारह की माइलेज कंपनी क्लेम करती है।
जब आप एक सब कम्पैक्ट एस यू वी ले रहे हैं तो आप इस जेड एक्स आई की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि भाई देखा जाए तो डुअल बैरल आपको हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाता है, रूफ रेल मिल जाते हैं, एलॉय व्हील मिल जाता है, इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, सारी चीजें ये जो जेड एक्स आई model है फुल फिल करवा सकती है।
तो ऐसे ही नई नई इन्फॉर्मेटिव और नई नई गाड़ियों की जानकारी लेने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और ashish car review चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।